नवाश्यूर्स वेल्स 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 23rd सप्टेंबर 2024 मंडे का दिन और जैसे यह आप देख पा रहे हैं पुरी ग्लोबल मार्केट में आपको हरी यह ले दिखाई पड़ रही है गिफ निफ्टी इस अप 67 पॉइंट्स एशन मार्केट के बारे में बात रहे हैं निकाई मे किया था चैना ने भी 0.5% का इंट्रेस्ट रेट आज के दिन कम किया है प्राइमेरली विकॉज वहाँ पर ग्रोथ के कंसेन आ रहे हैं स्लोडाउन के कंसेन आ रहे हैं यही रिजन रहे हैं कि मार्केट में लिकुडिटी साफ साफ आती हुई दिखाई पड़री इंट्रेस रेट के कम होने से निफ्टी 50 ने लास्ट रोडिंग सेशन में 25,800 के लेवल्स को टेच किया निफ्टी बैंक ने 54,000 की तरफ की रेस लगाना शुरू कर दिया है दोस्तों जैसा कि हम लोग ने निफ्टी वीकली व्यू के चार्ट पर स्टेडी किया था निफ्टी बैंक का जो मेजर रेजिस्टेंस अब आ करके खड़ा हुआ है वो खड़ा हुआ है 55,000 के लेवल्स पर अब 55,000 के लेवल्स पर क्या प्रेस सेशन होगा वो तो हम लोग 55,000 आएगा तरफ डिस्कूस करेंगे फिलाल के लिए दोस्तों मार्केट में बाइंसी, मार्केट में इन चार्ट फ्रेसंगा तो लिड गर रहा था है सकॉट्स विच ओन्मसी परसेंट अमिनम का चार्ट विदोस्वन बड़ा ही इंटरेस्टिंग है आएगा ये मार्स तो बाइज बात रहे बाठ रहे एए स्माल फिनेंस बांख उस त्री परसेंट आउन अधिद बिल्ला फ 2000 के levels को reclaim कर लिया है और assets precious metals इन सभी की valuations इन सभी का जो price है वो आपको north direction में जाता हुआ दिखाई पड़ेगा उसका reason यह है कि जिस प्रकार से currency में depreciation हो रहा है इंडियन रुपी की currency इंडियन रुपी में depreciation ओंडियन रुपी नहीं जो world across currency में depreciation होगा योगि जो में interest rate कम होगे अब दुस्वों यहां पर तो आपको इंडियन रुपी में इंट्रेंट को रिड्यूस किया अब दुस्वों इंडियन रुपी में आपको तब तक interest तब तक strength दिखाई पड़ेगी जब तक इंडियन रुपी में या फिर इंडियन करेंसी के सिनारियो में interest rate कट नहीं किये जाते तो इंट्रेस्ट जैसे ही RBI कट करेगी तो इंडियन रुपी में भी आपको धीरे धीरे प्रेशर आता हुआ दिखाई पड़ेगा पाई निफ्टे 50 में लास्ट निफ्टे 50 में तेजी थी 375 पोईंसी क्लोजिंग हुए 25,791 इंपॉर्ट रिस्टन्स 26,000 ब्रीच करता है 250 पोईंस मौ नेची के लिवल पे 25,550 इस इन इंपॉर्ट अपॉर्ट लेवल ब्रीच करता है तो 200 पोईंस के रावाट दिखाई पड़ लास्ट सेशन में लोग ने 53,800 का कॉल ऑप्शिन बाई किया था आज की दिन क्या करेंगे तो 100 डिपेंड करेंगा कि हमारा जो इंपॉर्टन्ट लेवल है वो ब्रीच करता है ये नहीं और आज की दिन थोला सा साथानी से देखा भी जा सकता है तो विल सी विल सी डैट वि आज की दिखाई पड़ सकती है इस आर दी पीविट लेवल पॉंट्स जो कि आप लोग खुद भी फैंडूट कर सकते हैं एफ इस लास्ट सेशन में बाइं करती चौदा हजार क्रोड वर्थ ऑफ स्टॉक्स की डियाइस की तरफ से सेलिंग थी 4400 क्रोड वर्थ ऑफ करो मार्केट में पैसा जाने दो फंट्रेजिंग की न्यूज़ है दूसों यूग्रो क्यापिल में इसके अलावा जिंदल स्टील स्प्लेट कर रहा है तो इस तो वन तो इन सभी स्टॉक में आपकी नजरें होनी चाहिए है एच एच एफ से ने दूस्टों स्ट्राटेज हो रहा था कल के दिन के इनकी 30,000 क्रोड की डील हुई है नोकिया, एरिक्सन, सैमसंग के साथ और भाई तो इससे वोड़ाफोन एडिया को फायदा थो नहीं ने मिलने वाला है इससे 30,000 क्रोड रुपए वोड़ाफोन एडिया की बैलेंस शीट से निकलने वाले है एक्सप कॉम एकुपमेंट खरीद रहे हैं, इन्फरिशार क्रेट कर रहे हैं जिससे कि वो 5G को लांच कर सके हैं अभी वो लांच ही कर रहे हैं यहां जनता 5G कब से यूज़ कर रही है अट लिस्ट नाम पर तो यूज़ करी रही है, सर्विसेस तो 4G वाली भी नहीं है ग्लिन मार इन्हांस में दोस्तों आपना रख सकते हैं क्योंकि जो पार्शली पेड़ शेर्स की जो लास्ट एट थी डैट वस 20th सेप्टेमबर उसको बढ़ा करके भी 7th of October कर दिया गया है तो जिनको भी बोनस चाहिए और अगर आपके पास पार्शली पेड़ शेर्स हैं तो फिर 7th of October तक आप इसको पे जो बोनस चेर का माउंट है उसको पे कर सकते हैं टाटा स्टील ने इंडिया का लार्जेस्ट ब्लास्ट फरनेंस कमिशिन किया है 27,000 करोड में जिससे कि उसकी केपैसिटी बहुत जदा इन्हांस हो जाएगी वैंगार्ड ने 0.5% का अर्विंद बाई कुछ स्टॉक है जहां पर आपको लिक्विडिटी दिखा ही पड़ सकती है लॉक इन पीरेट खताम हो गया जिसमें की डिवेलपमेंट इंटराग बिल्डिंग है तो यहां पर आप थोड़ा सा नजर रख सकते हैं जो स्टॉक बैन में हैं दुस्टों यह सारे के सारे सारे कोई फ्रेश ऑप्शन बाइंग कर सकते हैं और ना ही कोई फ्रेश ऑप्शन राइटिंग तो दुस्तों स्टडी करिए डॉक्तर रेडियस स्टडी करिए क्लेलमाक एज़गी फिनेशल सर्विसेस का आप यू आने वाला है लास्ट टोशन में डिसकुस भी किया था शाम को विवनेंग रफ में मस्टरी देश एटी जिल एजर अरको काफी बली फंडिंग मिल चुकी एन ग्लोबली एंटी पीसी और यू निविफ से स्टॉक्स पनेश एजर रखने ही पर गी गोल्ड शॉक्स में इनका यूस कर सकते हो अप फ्री अव कोस्त मारे प्रेवें 1 9 7 9. Thank you so very much. Bye-bye for now.